हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका फिर से स्वागत है। अभी तक हमारे YouTube चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल सके। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आधार का जो काम अभी चालू किया गया है यूआईडीए की तरफ से, तो इसमें बताया गया है कि सीएससी भाइयों को जो है इनमें काम दिया जाएगा। तो कौन से सीएससी ऐसे हैं जिनको ये काम दिया जाएगा और क्या-क्या उनके पास होना चाहिए, क्या सुविधा होनी चाहिए, तो सभी इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। और चलते हैं और जान लेते हैं क्या-क्या सुविधा अपने पास होनी चाहिए जब भी हमको ये सर्विस दी जाएगी, यानी कि आधार अपडेट का काम हमें दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जान लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है आपको इन्फॉर्म किया जा रहा है रजिस्ट्रेशन के बारे में, जो कि आधार अपडेट का आपको काम दिया जाएगा, आधार डेमोग्राफिक अपडेट सर्विस। तो ये सर्विस आपको बहुत जल्दी ही चालू की जाएगी और इसका जो रजिस्ट्रेशन लिंक है वो आपको को CSC पोर्टल पे जो है बहुत जल्द ही उपलब्ध करवा दी जाएगी। वहाँ से जो है आप अपने इस जानकारी फिल करके जो है रजिस्ट्रेशन के लिए कर सकते हैं। और एक चीज़ से आप ज़रूर सावधान रहे, क्योंकि आपको ये भी बताया गया है कि ऐसे टाइमों में जो है फ्रॉड कॉल सब जो है काफ़ी ज़्यादा आने लगता है। जैसे कि आपको रजिस्ट्रेशन के लिए मैसेज आएगा, मेल आएगा, कॉल आएगा, तो इन सबसे आपको जो है बचना है, क्योंकि ये जो है आपको यूआईडीए इन दूसरे लोगों को जो है रजिस्टार नहीं बनाई है, क्योंकि यहाँ पे जो है CSC भी एल यू आई हैं उनको ही ये जो सुविधा है दी जा रही है। और जितने भी हैं जो भी आपको कॉल करेंगे या जो भी आपको मेल वगैरह करेंगे वो सभी फ्रॉडगिरी है, तो उन सबों से आपको बचना है। नीचे आपको जो mandatory रिक्वायरमेंट है वो आपको देख लेना है कि आप अगर CSC हैं तो आपके पास क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अगर आप VLE हैं और आप CSP चलाते हैं, यानी कि आप BC एजेंट हैं, तो आपको यहाँ पे जो है बैंक का नाम और BC कोड आपको यहाँ पे देना होगा। और अगर आप AEPS चलाते हैं तो आपको ये काम नहीं मिलेगा मिलेगा यानी जैसे कि मैं आपको बता दूं, HDFC का जिनको BC एजेंट बनाया गया है या पहले से CSC के मार्फत से वो किसी दूसरे बैंक का CSP है, तो उन सबको जो है ये सेवा दी जाएगी। नीचे आपको जो है अगर आपने पहले काम कर, कर रखा होगा तो आपको जो है वहाँ पे सर्टिफिकेट होगा ही, चाहे ऑपरेटर का हो सुपरवाइजर का हो, सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और जो ऑपरेटर सुपरवाइजर होंगे उनका जो है पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, जो कि तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, लास्ट तीन महीने तक का ही होना चाहिए। यहाँ पे जो है ऑपरेटर सुपरवाइजर के आधार में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिंक होना अनिवार्य है, जो कि रहना चाहिए। अगर नहीं होगा तो आपको काम करने में प्रॉब्लम हो सकती है, ये चीज़ mandatory है।
नीचे आने के बाद आपको जो है एक अच्छे खासा लैपटॉप की ज़रूरत है और आपको एक कलर मल्टी फ़ंक्शन प्रिंटर आपको यहाँ पे रखना होगा यूएसएल, क्योंकि आपको यहाँ पे प्रिंट निकालना पड़ सकता है और आपको स्कैन करना पड़ सकता है और कई सारे आप इसमें काम कर सकते हैं। तो आपको मल्टीपर्पज़ से आपको जो यहाँ पे प्रिंटर रखना होगा वो भी कलर, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको एरिस मांगा जा रहा है वो सिंगल एरिस स्कैनर चाहिए होगा और फिंगरप्रिंट भी आपको जो है सिंगल, जैसा कि हम अभी मोर्फो मंत्रा ये सब जो यूज़ करते हैं आपको सिंगल ही यूज़ करना होगा, ना कि स्लाइव फिंगर स्कैनर यूज़ करना होगा। जैसे कि हम पहले करते थे कि एक बार में पांच उंगली को जो है स्कैन कर लेते थे, तो वो वाला नहीं चलेगा, आपको यहाँ पे सिंगल ही चलेगा। और आइरिस स्कैनर जो है वो डुअल वाला नहीं चलेगा, सिंगल वाला ही यहाँ पे चलने वाला है। तो ये चीज़ आपको देख लेना है, अरेंज कर लेना है जैसे भी आपकी सुविधा हो। आपकी जो वेटिंग एरिया स्पेस होगी वो बैठने की कम से कम आप पांच व्यक्ति को बैठा सके इतना आपकी जो है बैठने की सुविधा वहाँ पे होनी चाहिए। आपके पास जो है ब्रॉडबैंड कनेक्शन होना चाहिए और जिस ऑफिस में या जहाँ पर भी आपके ऑफिस है जहाँ आप ये काम कर रहे हैं वहाँ पे आपको सीसीटीवी भी इंस्टॉल होना चाहिए। और रैंप एंड व्हील चेयर जो है आपको दिव्यांग के लिए वहाँ पे सुविधा देनी पड़ेगी, कम से कम आपको एक ज़रूर ही रखना होगा फैसिलिटी देने के लिए। और जो है आपको सबसे बड़ी बात यह भी है कि आपको जो यहाँ पे टोकन सिस्टम मशीन भी आपको लगाना होगा जिसमें नंबर जनरेट हो पाएगा कि किनका नंबर किनके बाद है, सीरियल जो है जनरेट करेगा वो आपको टोकन सिस्टम यहाँ पे आपको यानी कि मशीन जो है आपको लगानी होगी। और अपने सेंटर पे जो है आपको टॉयलेट फैसिलिटी भी रखनी होगी। तो इन सारी सुविधा के साथ ही आपको जो है ये यूसीएल की यानी कि आधार अपडेट का सर्विस आपको दिया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इतने सारे आपको mandatory रिक्वायरमेंट हैं जो कि आपके पास होने होने चाहिए और जिसके बाद ही आपको जो है सर्विस दी जाएगी। बहुत जल्द ही आपके डिजिटल सर्विस पोर्टल पे जो है इसकी लिंक आपको दे दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो आप जो है अपने पोर्टल को विजिट करते रहें, अगर आप खोलते हैं रेगुलर तो, तो अच्छी बात है, आपको मिल ही जाएगी। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। और ये चीज़ आपको अगर आप इसमें कोई कमी है, पुलिस वेरिफिकेशन की कमी है, तो वो आप जल्द से जल्द आवेदन कर लें, क्योंकि अगर आपका फेल्ड होगा, पुराना होगा तो यहाँ पे काम नहीं चलने वाला है। तो ये सब आप जो है करवा के रख लें, क्योंकि जैसे ही चालू होगा आप जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन करवा पाएँ। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं किसी अगले टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।